झारखंड के उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के अंतर्राष्ट्रीय कनेक्शन के राजदार रांची के रहने वाले निवेश के कई राज उसकी गर्लफ्रेंड अंजलि उर्फ कनीज फातिमा के सीने में दफन है। बांग्लादेश की रहने वाली फातिमा पीएलएफआई की पहेलियों में से एक पहेली है। कनीज फातिमा उर्फ अंजलि जो निवेश की सबसे बड़ी राजदार है। यही वजह है कि पुलिस बांग्लादेश की रहने वाली फातिमा से पूछताछ में जुटी है। ऐसा अंदेशा है कि वो हथियार जो अब तक पीएलएफआई उग्रवादियों के हाथों तक नहीं पहुंचे, उसे निवेश ने कहां छिपा रखा है और लेवी के पैसे का इन्वेस्टमेंट उसके द्वारा कहां किया गया है। पुलिस फातिमा से इसकी जानकारी लेने की कोशिश में जुटी हुई है। नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMACHAR WALA टीवी। लेकिन अब जो हम आपको कहानी बताने जा रहे हैं, इस कहानी को सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। अब तक झारखंड ही नहीं, झारखंड, बिहार, उड़ीसा में आतंक के नाम के तौर पर पहचान बनाने वाले पीएलएफआई को किसने चूना लगा दिया। जी हां, जिस निवेश की कहानी इन दिनों ट्रेंड कर रही थी, वो निवेश दरअसल ठगों का सरदार नटवर लाल निकला और इसने ठगी के वो कारनामे कर दिखाए हैं जिसे सुनकर अब पुलिस भी दांतों तले उंगली दबा रही है। आप जानकर हैरान रह जाएंगे जिसके नाम का खौफ झारखंड के लोगों में है। जी हां, पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप। उसी दिनेश गोप को अब तक डेढ़ करोड़ का चूना ये निवेश नामक ठग ने लगा रखा है। पुलिस या पूछताछ में खुलासा हुआ है कि निवेश एक शातिर ठग है। उसने दिल्ली, चंडीगढ़ जाने के दौरान कई खिलौने वाले नकली हथियार खरीदे थे, जिसे दूर से देखने पर अत्याधुनिक हथियार होने का आभास होता था। उन हथियारों के साथ उसने रांची के धुर्वा के सेम्बो स्थित सीआरपीएफ कैंप के पीछे जाकर जंगल में तस्वीरें खिंचाई। फिर उसने हथियार के साथ वाली सारी तस्वीरें पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप को अपने गुर्गों के माध्यम से भेजा और बताया अत्याधुनिक हथियारों का वो सप्लाई कर सकता है। इन हथियारों की सप्लाई करने के नाम पर निवेश ने दिनेश गोप जैसे कुख्यात उग्रवादी से अब तक डेढ़ करोड़ रुपए की ठगी कर ली है। निवेश का कहना है कि जो पूरे राज्य में दहशत फैला लेवी वसूल रहा था, अगर उसे ठग लिया जाए तो क्या फर्क पड़ता है।